Hello everyone, thank you so much for watching Prestige Classes. आज हम पढ़ने वाले हैं आपकी tenth Class की Geography की बुक से चैप्टर नंबर थर्ड Water Resources। इससे पहले चैप्टर नंबर फर्स्ट और सेकंड की explanation का video मैं बना चुकी हूँ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो शुरू करते हैं आपका चैप्टर नंबर थर्ड। बहुत ही ज़्यादा कॉमन टॉपिक है, बहुत ईजी चैप्टर है। तो वाटर एक रिन्यूएबल रिसोर्स है और हमारे पास बहुत पानी है, बहुत पानी है। थ्री फोर्थ जो है वो अर्थ का वो पानी से ही बना हुआ है, लेकिन, लेकिन 96.5% जो है वो सिर्फ ओशनिक वाटर है हमारे पास, यानी जो सॉल्टी है, जो खारा पानी है। ओनली 2.5% जो है वो हमारे पास फ्रेश वाटर है। और इस 2.5% को अगर हम देखें तो इसका यानी 2.5% का जो 70% वाटर है फ्रेश वाटर, जो हमें आइस शीट्स और ग्लेशियर्स में मिलता है, यानी जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर आइस शीट और ग्लेशियर्स हैं वो फ्रेश वाटर से बनी है। पूरे फ्रेश वाटर का यानी 2.5% का 70% है। तो ओनली 30% हमारे पास जो है वो ग्राउंड वाटर है। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि देखने में जो नंबर इतना बड़ा लग रहा है कि थ्री फोर्थ अर्थ जो है वो पानी से बनी हुई है, असल में हमारे पास कितना कम पानी है। 4% जो है वो रेन रिसीव करता है इंडिया ग्लोबली, और India ranks 133 in the world in terms of water availability पर पर्सन पर एनम, यानी जितना पर पर्सन पर एनम एक इंसान को पानी मिलता है उसमें इंडिया की रैंक जो है वो 133 है। तो जितनी भी हमारे पास रिन्यूएबल रिसोर्स है पानी की, उसका एस्टिमेट लगाया जाता है कि 1897 स्क्वायर किलोमीटर पर एनम हमारे पास पानी है इंडिया में। वाटर स्कार्सिटी किसे कहते हैं? वाटर स्कार्सिटी मतलब पानी की किल्लत, यानी पानी की कमी। तो इसकी वजह क्या है? इसकी वजह सबसे बड़ी है ओवर एक्सप्लोइटेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी रिसोर्सेज का बहुत ज़्यादा एक्सप्लोइटेशन करना। दूसरा एक्सेसिव यूज़ ऑफ वाटर, यानी पानी का बेजा इस्तेमाल करना। Unequal access to water among different social group, यानी सोशल ग्रुप्स में अनईक्वल एक्सेस होना पानी का, यानी किसी के पास बहुत ज़्यादा एक्सेस है पानी का और किसी के पास पानी बिल्कुल भी नहीं है। आप अपनी ही कंट्री में बहुत सारे इलाकों में अलग-अलग देख सकते हैं कि कहीं पर पानी की इतनी ज़्यादा कमी है कि लोग किलोमीटर तक पैदल का सफ़र करते हैं एक मटका पानी हासिल करने के लिए, और कहीं पर पानी इतना ज़्यादा जो है वो बर्बाद किया जाता है कि एक एक इंसान जो है वो चार चार बाल्टी पानी से नहा रहा है या, अ, ब्रश करते वक्त आप टैप खुली छोड़ देते हैं। तो ये अनईक्वल एक्सेस है अमंग डिफरेंट सोशल ग्रुप्स, जिसकी वजह से वाटर स्कार्सिटी जो है वो फेस करनी पड़ती है बहुत बड़े पैमाने पर। दूसरी बड़ी वजह है वाटर स्कार्सिटी की कि हम लोग जो है वो सिर्फ डोमेस्टिक वर्क्स में पानी का इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ के लिए भी बहुत बड़े पैमाने पर पानी का इस्तेमाल किया जाता है, मेनली इन ड्राई सीज़न, यानी जब ड्राई सीज़न में एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ की जाती हैं तो बहुत बड़े पैमाने पर पानी का इस्तेमाल किया जाता है इनफ वाटर देने के लिए क्रॉप्स को। और जैसे जैसे हम रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते जा रहे हैं, जितनी ज़्यादा हम तरक्की करते जा रहे हैं, बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जिन पर, जिनमें इनफ रेन होती है, जहाँ पर बहुत सी रिवर्स और लेक्स हैं, लेकिन फिर भी वो इलाके स्कारसिटी को फेस कर रहे हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह है इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन, यानी जैसे जैसे इंडस्ट्रीज़ का जो है वो इस्तेमाल ज़्यादा हो रहा है, अर्बनाइजेशन की तरफ हम बढ़ते जा रहे हैं, वैसे ही पानी की किल्लत बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है। इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से बहुत बड़े इलाके में जो है वो पानी पॉल्यूटेड हो रहा है, यानी जो इंडस्ट्रीज से निकला जहरीला पानी होता है वो नदियों और तालाबों में छोड़ा जाता है, जिसकी वजह से वहाँ का पानी बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड हो जाता है। और वही पानी जब ज़मीन एब्जॉर्ब करती है तो वहाँ की ज़मीन भी बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट तो यही है जो अभी मैंने बताया, water pollution due to chemical fertilizers and pesticides. यहाँ पर आपकी एक टर्म है water stress. Water stress occurs when water availability is between 1000 and 1600 cubic metre per person per year. यानी वाटर स्ट्रेस उसे कहते हैं जब 1000 से 1600 cubic metre per person per year पानी की अवेलेबिलिटी हो तो उसको वाटर स्ट्रेस कहा जाता है। तो इन सब प्रॉब्लम से बचने का क्या तरीका है? इन सब प्रॉब्लम से बचने का सिर्फ एक ही तरीका है कि हम वाटर को कंजर्व करें और ऐसे तरीके ढूंढें जिनके ज़रिए या तो हम पानी का बहुत ही कम इस्तेमाल करें या तो फिर हम पानी को बहुत ज़्यादा स्टोर कर सकें। ठीक है, तो एंशिएंट ज़माने से ही इंडिया में हाइड्रोलिक स्ट्रक्चर का इस्तेमाल किया जाता रहा है। फर्स्ट सेंचुरी बीसी में श्रृंगवेरापुरा जो इलाहाबाद के करीब है, यहाँ पर Water Harvesting सिस्टम देखने को मिलता है जो रिवर गंगा पर बना हुआ था। इरिगेशन सिस्टम जो है वो हमारे यहाँ मौर्य डायनेस्टी के वक्त से देखने को मिलते हैं। ओडिशा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र के बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जिनमें इरिगेशन सिस्टम्स देखने के लिए मिलते हैं, जो आपकी बुक में डिटेल से दिए हुए हैं। ये वैसे तो इतने important नहीं है, बस एक समरी की तरह आप देख लीजिए। इलेवेंथ सेंचुरी में जो भोपाल लेक है वो एक सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक्स में आती है इस वक्त की, जो उस वक्त के लोगों ने वाटर कंजर्वेशन के लिए बनाई थी। फोर्टीन सेंचुरी में जो दिल्ली में हौज़ खास टैंक है वो बनाया गया था इल्तुतमिश के ज़रिए, जो सीरी फोर्ट एरिया के इलाके में पानी सप्लाई करता था। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही एंशिएंट ज़माने से जो है वो इस चीज़ पर कंसर्न ज़ाहिर किया जा रहा है और इसके लिए कदम भी उठाए गए हैं। पानी को स्टोर करने के लिए या इरिगेशन सिस्टम को बेहतर करने के लिए काम किया है लोगों ने। और आज भी हम वाटर को कंजर्व करते हैं और आज भी हम वाटर को कंजर्व करते हैं बाय डैमिंग, या जिसे हम कहते हैं multipurpose project. ये multipurpose project इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये एक डैम से बहुत सारे काम किए जाते हैं। अभी हम देखेंगे क्या क्या काम किए जाते हैं। डैम जो है एक बैरियर होता है जो स्टॉप और रिस्ट्रिक्ट करता है फ्लो ऑफ वाटर को, और उसी के साथ साथ रिजर्वियर क्रिएट करता है। यानी डैम्स के साथ साथ बहुत बड़ा रिजर्वियर बनाया जाता है जहाँ पर जिस फ्लो को या जिस बैरियर से वाटर को स्टॉप किया गया है, वाटर का फ्लो, जो एक्सेसिव वाटर है यानी जो ज़्यादा पानी है उसको रिजर्व किया जाता है फॉर फ्यूचर यूज़। और जो इम्पाउंड वाटर है इसको सिर्फ इरिगेशन के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता, बल्कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है, वाटर सप्लाई दी जाती है फॉर डोमेस्टिक यूज़ और for industrial uses, flood control किए जाते हैं, इनलैंड नेविगेशन के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है और फिश ब्रीडिंग भी की जाती है रिजर्वियर्स से। ये कुछ इस तरह का रिजर्वियर देखने को मिलता है, जैसा आप पिक्चर में देख रहे हैं। ये बहुत बड़े इलाके में पानी को जो है वो स्टोर किया जाता है बाद में इस्तेमाल करने के लिए। डैम्स का क्लासिफिकेशन भी किया गया है। डैम्स का क्लासिफिकेशन दो बेसिस पर है, on the basis of height और on the basis of material. Height के अकॉर्डिंग जो है वो स्मॉल, मीडियम और लार्ज पानी के हिसाब से डैम बने होते हैं, यानी जो बहुत बड़ी बड़ी रिवर्स हैं उन पर बहुत बड़े और लार्ज डैम बने हुए हैं, जो छोटी रिवर्स हैं उन पर छोटे डैम्स बने हुए हैं। On the basis of material, timber embankment और मेजनरी, इस तरह के डैम्स जो हैं वो हमें देखने को मिलते हैं अलग अलग रिवर्स पर। डैम्स से जो पानी रिजर्व किया जाता है उससे हम बहुत सारे काम करते हैं। अभी हम आपने देखा फिश ब्रीडिंग करते हैं, इरिगेशन करते हैं और फ्लड कंट्रोल किया जाता है डैम से। लेकिन डैम्स की कुछ लिमिटेशन भी हैं, जैसे ये रिवर के नेचुरल फ्लो को जो है वो अफेक्ट करता है, जिससे पुअर सेडिमेंटेशन फ्लो होता है, ठीक है। दूसरा, रिवर की जो एक्वेटिक लाइफ है उसको बर्बाद कर देता है। तीसरा, डैम्स जो हैं वो फ्लोरा और फोना, जो रिवर्स में फ्लोरा और फोना माइग्रेट होती हैं, specially during when climate change, यानी जब मौसम बदलता है तो फ्लोरा और फोना जो है वो एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट होती हैं, तो इस माइग्रेशन को जो है वो बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करता है। दूसरा, डिस्प्लेसमेंट ऑफ लोकल पीपल, यानी क्योंकि डैम बहुत बड़े पैमाने पर बनाया जाता है, बहुत बड़े इलाके में फैला होता है ये, तो वहाँ के आसपास के इलाके को खाली किया जाता है, वहाँ के लोगों को डिस्प्लेस कर दिया जाता है और वहाँ आसपास बहुत बड़े पैमाने पर खेती भी की जाती है जो कमर्शियल इस्तेमाल के लिए होती है। डैम की वजह से उस इलाके की सॉइल क्वालिटी भी रिड्यूस हो जाती है due to excessive commercial farming, यानी जो अभी मैंने बताया आपको कि बहुत बड़े इलाके पर डैम के आसपास क्योंकि इरिगेशन की प्रॉब्लम नहीं होती, यानी पानी आसानी से मिल जाता है, तो कमर्शियल फार्मिंग की जाती है डैम के आसपास के इलाके पर, और इसकी वजह से सॉइल क्वालिटी जो है वो बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ होती है। इंटर स्टेट डिस्प्यूट होते हैं, यानी बहुत सी बार आपने सुना होगा कि जो एक ही रिवर किन्हीं दो स्टेट से जो है वो होकर गुजरती है, तो स्टेट्स के बीच में डिस्प्यूट होता है कि इसका पानी हम इस्तेमाल करेंगे या हम इस्तेमाल करेंगे। इस तरह के डिस्प्यूट का बहुत ज़्यादा ख़तरा होता है और इसी डिस्प्यूट की वजह से दो आंदोलन हुए हैं, एक नर्मदा बचाओ आंदोलन और एक टिहरी डैम आंदोलन। अब हम देखेंगे इसके आयरनिक स्टेट, यानी जिस चीज़ के लिए इन डैम्स को कंस्ट्रक्ट किया गया था वो उसी को करने में नाकाम रहे। यानी बहुत सारे डैम्स ऐसे हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं जिनको जिस पर्पस के लिए बनाया गया था वो उसी पर्पस को हासिल करने में फेल हो गए। जैसे डैम्स को बनाने की सबसे मेन वजह थी टू कंट्रोल फ्लड्स, लेकिन डैम्स ने फ्लड को और ज़्यादा ट्रिगर्ड किया है क्योंकि सेडिमेंटेशन जो है वो रिजर्वियर की बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ज़्यादातर जो है जितने भी बिग डैम्स हैं, यानी जो बड़े डैम्स हैं, जब एक्सेसिव रेनफॉल होती है, यानी जब बहुत ज़्यादा बारिश होती है, तो वो फ्लड कंट्रोल करने में अनसक्सेसफुल रहते हैं। और इसका हमें एग्जाम्पल भी देखने को मिलता है जो 2006 में गुजरात और महाराष्ट्र में जो है वो मासिव डिस्ट्रक्शन हुआ था लाइफ का भी और प्रॉपर्टी का भी, और उसकी वजह से बहुत बड़े इलाके में सॉइल इरोजन भी हुआ था। और सेडिमेंटेशन की वजह से जितने भी फ्लड प्लेन्स हैं उनमें सिल्ट और नेचुरल फर्टिलाइज़र्स की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती है, जिसकी वजह से लैंड डिग्रेड हो जाता है उस इलाके का। Multipurpose project की वजह से अर्थक्वेक का ख़तरा भी बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और वाटर बॉर्न डिजीज़ का भी, जैसे पेस्ट्स वगैरह। तो यहाँ तक आपको पढ़ने से तो लग रहा है कि वो multipurpose project जो है वो पूरी तरह से फेल हो गए हैं। तो अब क्या ऐसा काम किया जाए जिसकी वजह से हम पानी को जो है वो रिज़र्व कर सकें या स्टोर कर सकें। इसका सबसे बेहतर और सबसे ज़्यादा वैल्यूएबल एग्जाम्पल है rain water harvesting. Rain water harvesting जो है वो एक ऐसा सिस्टम है जो सोशो इकोनॉमिकली और इन्वायरमेंटली बहुत ही ज़्यादा विएबल है, यानी इसमें बहुत ज़्यादा खर्च भी नहीं होता, यानी बहुत ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं आती। Multipurpose project में बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग भी आती है, ये बात आपको ध्यान में रखनी चाहिए, ठीक है। बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग भी आती है और बहुत ज़्यादा मेंटेनेंस भी हाई होती है, जबकि रेन Water Harvesting में मेंटेनेंस भी हाई नहीं होती और इसकी जो है वो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं होती और ये इन्वायरमेंटली फ्रेंडली भी होता है। जितने भी हिली और माउंटेनियस रीजन्स हैं वहाँ पे लोग जो है वो डाइवर्जन चैनल बिल्ड करते हैं, जिनको गुल्स और कुल्स कहा जाता है वेस्टर्न हिमालयाज़ के इलाके में। Roof top rain water harvesting जो है वो सबसे ज़्यादा कॉमनली प्रैक्टिस की गई थी राजस्थान में। ये आप फोटो में देख सकते हैं, ये, ये गुल और कुल्स हैं जो वेस्टर्न हिमालयाज़ में प्रैक्टिस की जाती थी जिनका, जिनकी। और ये है रूफ टॉप Water Harvesting, जिसमें छत पे एक टैंक बना दिया जाता है जिससे पाइप्स के ज़रिए पूरे घर में पानी दिया जाता है रेन वाटर का। और जो एक्सेसिव पानी होता है, यानी जो ज़्यादा पानी होता है, उसको नीचे ग्राउंड में एक बड़े टैंक में स्टोर कर लिया जाता है, जिस, जिससे बाद में हैंडपम्प के ज़रिए उसको या मोटर के ज़रिए निकाल लिया जाता है इस्तेमाल के लिए, ठीक है। तो जितने भी फ्लड प्लेन वाले इलाके हैं बंगाल के, यहाँ पे लोगों ने इंड्यूएशन चैनल बनाए हैं इरिगेशन के लिए, अपनी फील्ड के लिए। और जितने एरिड और सेमी एरिड रीजन हैं, यहाँ के जितनी भी एग्रीकल्चरल फील्ड हैं उनको रेन फेड स्टोरेज स्ट्रक्चर की तरह कन्वर्ट कर दिया गया है, जिसमें पानी जो है वो बहुत बड़े पॉन्ड टाइप एरिया में स्टोर कर लिया जाता है, जिसको कहा जाता है खादेंस जैसलमेर में या जोहर्स कहा जाता है राजस्थान के पार्ट में। ये इस तरह जैसा आप पिक्चर में देख रहे हैं। इसके अलावा एक बहुत ही पुराना सिस्टम है जो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है, वो है बैम्बू ड्रिप इरिगेशन सिस्टम। ये तकरीबन 200 साल पुराना सिस्टम है जो मेघालय में इस्तेमाल होना शुरू हुआ था सबसे पहले, जिसमें about 18 to 20 litres of water जो है वो एंटर किया जाता है बैम्बू पाइप सिस्टम के ज़रिए, जिसको बैम्बू पाइप से अलग अलग जगह पर, यानी जहाँ पर आपको लेकर जाना है, उसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है पानी को। हर पेड़ पर, यानी जितने प्लांट हैं आपके पास, उस पर 20 से 80 ड्रॉप्स पर मिनट के हिसाब से गिरती हैं according to the plant need, यानी जितनी प्लांट को पानी की ज़रूरत है उसके हिसाब से। और ये जो वाटर का फ्लो है ये पाइप्स को मैनिपुलेट करके कंट्रोल किया जाता है। देखिए जिस तरह ये पिक्चर में दिखाया गया है, ये है मेन चैनल जहाँ से पानी आता है और यहाँ से ये इस तरह जहाँ भी आपको लेकर जाना है उसको डाइवर्स कर दिया जाता है। इनको सब चैनल कहा जाता है और ये मेन चैनल है। और यहाँ पे ये छोटे छोटे होल्स बनाए जाते हैं जिनसे ड्रॉप्स के हिसाब से पानी जो है वो प्लांट्स को मिलता रहता है। ये बैम्बू ड्रिप इरिगेशन सिस्टम है जो मेघालय के इलाकों में इस्तेमाल किया जाता है और बहुत सारे हिली रीजन्स भी हैं ऐसे जहाँ पर ये सिस्टम इस्तेमाल किया जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो आप देख सकते हैं कि लोग कितनी मेहनत करते हैं पानी को बचाने के लिए, यानी बांस को काटना, उसको बनाना, उनको जोड़ना, पानी को डाइवर्स करना, उनका अंदाज़ा लगाना कि कितने टिल्ट पर पानी को जो है, पानी का फ़्लो जो है वो कंट्रोल किया जा सकता है। और हम क्या करते हैं, हम खड़े हैं वॉश बेसिन पर, ब्रश मुंह में है और टैप खुली है, या फिर हम नहाने के लिए बाथरूम में गए और चार बाल्टी पांच बाल्टी पानी में नहा कर आ रहे हैं। तो ये सब चीज़ें हमें कंट्रोल करनी होंगी, वरना जो बहुत सारे इलाके अभी भी ऐसे हैं जो वाटर स्कार्सिटी फेस कर रहे हैं, और वो दिन दूर नहीं जब इंडिया में भी बहुत बड़े पैमाने पर, बहुत बड़े इलाके में वाटर स्कार्सिटी लोगों को फेस करनी पड़ेगी अगर इसी तरह जो है वो पानी को बर्बाद करते रहे। गवर्नमेंट भी जो है बहुत वक्त वक्त पर वाटर कंजर्व के लिए, वाटर रिजर्व के लिए जो है वो बहुत सारे प्रोग्राम्स चलाती रहती है। बच्चों को स्कूल्स में अवेयर किया जाता है इस चीज़ के लिए। आई होप आपने भी ज़रूर एक ना एक पोस्टर बनाया होगा सेव वाटर सेव अर्थ का ज़रूर। तो यहाँ आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अगर आपकी कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी पॉइंट आपको अच्छे से समझ नहीं आया तो प्लीज़ अपनी कमेंट्स के ज़रिए मुझे ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।